Hello guys, welcome back to my channel. आज का इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं इसका, हाँ जी, इसका सुजुकी access 125। क्योंकि मैं खुद ही पाँच साल तकरीबन हो गया सुजुकी access 125 के ऑन करता हूँ, मुझे अच्छा से पता है इसका क्या मेरिट है, डीमेरिट है। क्योंकि आज का टाइम में एक तो टू व्हीलर बाय करना बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि बहुत सारा कॉम्पिटिटर ब्रांड मार्केट में अवेलेबल है। तो मैं आपको फुल्ली इन्फॉर्मेशन दूंगा क्यों आपको सुजुकी access 125 अभी का टाइम में बाय करना चाहिए या नहीं। चलिए फिर शुरू करते हैं। गाड़ी का बारे में बात करना चाहूँ तो देख सकते हैं आप, यहाँ पर आपको सेमी डिजिटल मीटर मिलता है और मेरा गाड़ी तकरीबन आप देख सकते हैं 19,221 किलोमीटर चल चुका है। और गाड़ी का बारे में बात कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको अपर डिपर लाइट मिलता है, नीचे में थोड़ा इंडिकेटर, उसका नीचे में हॉर्न, यहाँ पर आपको सेल्फ स्टार्ट का बटन मिलता है, क्रोम में आपको मिरर मिलता है रेट्रो लुकिंग के साथ, बहुत अच्छा लगता है देखने में। और फ्रंट प्रोफाइल का बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको हेडलाइट आपको हेलोजन में बॉल मिलता है, नीचे में सुजुकी का लोगो मिलता है, दोनों साइड में आपको इंडिकेटर मिलता है, नीचे में आपको पार्किंग लाइट मिलता है और नीचे में आपका मेटल का मडगार्ड मिलता है। साइड में देखें तो यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है, ड्रम ब्रेक मिलता है, 12 इंच का आपको फ्रंट में रिम मिलता है। साइड प्रोफाइल का बात करना चाहूँ तो आप देख सकते हैं ऐसा कुछ गाड़ी का लुक आता है। यहाँ पर आपको फुट रेस्ट भी मिलता है, यहाँ पर आपको अच्छा से लंबा वाला एक ठो बैक रेस्ट भी मिलता है। और पीछे में आपको देखेंगे तो पीछे में आपको बॉल में दोनों इंडिकेटर बैक लाइट भी मिलता है, मडगार्ड भी कैसे ऐसे कुछ दिखता है। मेरा साइलेंसर का बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्रोम का अच्छा सा एक तो प्रोटेक्ट मिलता है, जो लुकिंग भी अच्छा देता है और प्रोटेक्ट भी करता है। पीछे टायर का बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको 10 इंच का रियर रिम मिलता है। और यहाँ पर आपको सुजुकी का इको परफॉर्मेंस टेक्नोलॉजी भी मिलता है, जिस वजह से आपको पावर और माइलेज बहुत एनहांस होता है गाड़ी का। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फुटरेस्ट एरिया बहुत अच्छा खासा बड़ा है, आप आराम से यहाँ पर कुछ लगेज नहीं तो सिलेंडर कैरी करके ले जा सकते हैं। यहाँ पर आपको कैरी बैग हैंग करने के लिए जगह मिला है, यहाँ पर आपको चौक दिया गया है, यहाँ पर आपको चार्जिंग पॉइंट भी मिलता है और यहाँ पर आप कुछ मोबाइल भी कैरी करके ले सकते हैं। यहाँ पर आपको इग्निशन का स्विच मिलता है। और यहाँ पर एक तो अच्छा फीचर है कि आप यहीं से ही बूट को एक्सेस कर सकते हैं। देखिए बूट यहीं से ही आपका एक्सेस होता है। यहाँ पर आपको फ्यूल लीड कैप मिलता है, अप्रोक्सीमेट 21 लीटर का अच्छा बड़ा सा बूट स्पेस मिलता है। आराम से आप एक तो हाफ साइज हेलमेट और कुछ उस एडिशनल सामान कैरी कर सकते हैं।
चलिए अभी इसका सीट का बारे में बात करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना लंबा चौड़ा एक तो अच्छा सा सीट मिला है। आप आराम से दो जन जा सकते हैं लॉन्ग ड्राइव में, कुछ दिक्कत नहीं है। और इंजन का बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको 125 सी सी का एक तो वहाँ एयर कूल्ड इंजन मिलता है। आपको अच्छा से अच्छा माइलेज भी गाड़ी का इंजन से मिल जाता है, क्योंकि यही इंजन आपका सुजुकी का बर्गमैन में यूज हुआ है। और गाड़ी का वेट का बात करना चाहूँ तो 105 अप्रोक्सीमेट इसका वेट है। और गाड़ी मनूवर करना बहुत ही इजी है, क्योंकि बहुत लाइट गाड़ी है। और गाड़ी का माइलेज का बारे में बात करूँ तो मुझे आराम से इसमें अगर मैं हार्ड ब्रेकिंग और हार्ड एक्सेलरेटिंग नहीं करूँगा तो आराम से आपको 65 का माइलेज मिल जाएगा। और मेरा हिसाब से तो आज का टाइम में access 125 बाय करना बेटर है, क्योंकि एक्टिवा से, क्योंकि एक्टिवा का इंजन 110 सीसी का है और उसका माइलेज भी कुछ अच्छा नहीं मिलता है। और।